Good evening to all, this is Ritu and welcome to study more knowledge. तो आर्ट के जो क्वेश्चंस रह गए थे वो हम अब डिस्कस करेंगे। 50 क्वेश्चंस तक मैं लास्ट वीडियो में डिस्कस कर चुकी हूँ, बाकी के बचे हुए हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो देख लेते हैं क्वेश्चन 51 क्वेश्चन है, गुप्त काल को मूर्तियों में यमुना नदी के वाहन के रूप में किस जीव को दिखाया गया है? तो ये दिखाया गया है मगरमच्छ को, ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद है किसने हास्य व्यंग्य चित्रों का निर्माण किया? तो इसमें हो जाएगा option number C, Gaganendra Nath Tagore. इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कामसूत्र के टीकाकार कौन है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड, वात्स्यायन। इसके बाद है तंजोर चित्र शैली किन राजाओं के संरक्षण में फली फूली? ये हो जाएगा बी ऑप्शन, चोला। तो चोल जो शासक थे उनके संरक्षण में फली फूली थी। इसके बाद है कांगड़ा चित्र शैली का प्रमुख चित्रकार कौन था? तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताएं। इसके बाद है नवलखा मंदिर किस वंश द्वारा निर्मित कराया गया? इसका हो जाएगा आंसर ऑप्शन नंबर वन, चालुक्य। इसके बाद है सेलिब्रेशन ट्रिप्टिक को एक्रेलिक में चित्रित करने वाले चित्रकार का नाम बताइए। तो इसका भी आंसर कुछ कंफर्म नहीं मिला है। इसके बाद देख लेते हैं पैलेट का प्रयोग डैश में किया जाता है। तो ये है 58, तो इसको भी हम स्किप करेंगे, अभी इसका कंफर्म आंसर नहीं पता है। 59 है, इनमें से किस चित्रकार का ओलियोग्राफ से संबंध है? इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद है मारविजय की मूर्ति अजंता के किस गुफा में है? ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गुफा संख्या एक। चौरा पंचासी का किसके द्वारा लिखा गया? तो ये है option number B, Bilhana. A brush with life किसकी आत्मकथा है? तो ये है Satish Gujral, second option correct होगा। मधुबनी चित्रों में किस प्रकार के रंगों का प्रयोग किया जाता है? तो ये किया जाता है नेचुरल कलर्स का, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन एक प्रिंट मेकिंग कलाकार है? तो इसका जो आंसर है ये हो जाएगा मंजीत बावा। इसके बाद है कंपनी शैली का चित्रकार कौन है? 65 का हो जाएगा Alice Kettle, B option correct होगा। इसके बाद है कांथा टेक्सटाइल का लोकरूप है, तो ये कहाँ से है? यह है उड़ीसा से, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा।
सित्तनवासल गुफा चित्रों का विषय किससे संबंधित है? सिक्सटी सेवन, तो ये है सभी का मिश्रण, डी ऑप्शन करेक्ट होगा। अकबरनामा अकबर का अधिकृत जीवन परिचय है जो डैश द्वारा चित्रित किया गया है, तो इसको भी स्किप करेंगे, इसका भी कंफर्म आंसर नहीं पता है। और इसके बाद देखो सिक्सटी नाइन, ये भी स्किप करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेकचंद रॉक गार्डन कहाँ है? ये है चंडीगढ़ में, ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद देख लेते हैं सेवेंटी टू क्वेश्चन, ये हो जाएगा फारसी में अनुवाद महाभारत को जाना जाता है, तो महाभारत का जो फारसी में अनुवाद है उसको हम कहते हैं रज्मनामा, तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। दादाबाद का दादा शब्द किसने चुना? इसमें बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। इसके बाद है चित्रकार मनोहर किस लघुचित्र शैली के चित्रकार थे? सेवेंटी फोर, तो ये हो जाएगा चंबा स्टाइल, बी ऑप्शन। मुर्गे की लड़ाई प्रसिद्ध चित्र किस कलाकार का है? तो ये भी कुछ कंफर्म नहीं है इसमें। तो देखो बहुत से क्वेश्चन ऐसे हैं थोड़े से डिफरेंट से हैं, तो इनका कंफर्म आंसर नहीं मिल पाया है। तो सेवेंटी सिक्स है, जोगीमारा की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? ये है Chhattisgarh, option number D correct होगा। इसके बाद है सेवेंटी सेवन, देवी प्रसाद रॉय चौधरी एक भारतीय मूर्तिकार, चित्रकार एवं डैश के संस्थापक रहे, संस्थापक अध्यक्ष रहे, तो इसमें हो जाएगा ललित कला अकादमी, बी ऑप्शन करेक्ट होगा। इसके बाद है सेवेंटी एट, सांवरी चित्र किसने बनाया है? तो इसको भी स्किप करेंगे हम। और इसके बाद है कौन सा कलाकार अपने स्टील के बर्तनों से बने इंस्टॉलेशन कार्य के लिए प्रसिद्ध है? तो ये हो जाएंगे विवान सुंदरम, बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। मुगल काल में जानवर और पक्षियों के चित्रण का विशेषज्ञ कौन था? तो ये हो जाएगा Ustad Mansur, B option. A Ramachandran की चित्र श्रृंखला है, तो इनकी जो चित्र श्रृंखला है ये है Yayati, option number C correct होगा। एक डच ड्राफ्ट्समैन, कलाकार एवं प्रिंट मेकर की प्रसिद्ध कृति तीन गायक जिसे चित्रित किया है, तो किसने चित्रित किया है? इसमें ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, रेमब्राम ने किया है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। मेघदूत की चित्र श्रृंखला का चित्रकार कौन है? इसमें एटी थ्री, तो एटी थ्री में ये हो जाएगा थर्ड ऑप्शन मदन लाल नागर। इनमें से कौन मूर्तिकार नहीं है? तो इसमें एटी फोर में हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन जय झरोटिया। वृक्ष बनाने के लिए मशहूर कलाकार का क्या नाम है? मशहूर कलाकार का नाम है जो कि बुल painting करते थे।
बुल painting के लिए जो प्रसिद्ध हैं उनका नाम हमसे पूछा है। तो इसमें देखो, इसमें भी कंफर्म नहीं है कोई आंसर। इसके बाद देखते हैं आगे, government school of art Kolkata की स्थापना किस वर्ष हुई? तो ये हुई थी 1864 में, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। किस कलाकार ने भारत माता नामक चित्र का सृजन किया? तो ये बी ऑप्शन अवनींद्र नाथ टैगोर। अपनी कृतियों में बिंदी का प्रयोग कौन करता है? तो इसमें आ जाएगा Bharti Kher, option number C. Ajanta की चैत्य गुफाओं का उद्देश्य क्या था? तो ये हो जाएगा बी ऑप्शन, पूजा हेतु। और एक होते थे विहार, जिसमें कि रह, रहने के लिए होते थे, आवास हेतु होते थे वो। तो इसमें जो आंसर होगा बी ऑप्शन। कौन सा हिंदू धर्म का मंदिर भारत में नहीं है? ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, अंकोर वाट, ये कंबोडिया में है। बिंदु चित्र श्रृंखला डैश ने बनाई, तो ये है S H Raza, C option इसमें करेक्ट होगा। न्यूटन ने प्रकाश के सात रंगों का वैज्ञानिक चक्र प्रस्तुत किया, सिक्सटीन सिक्सटी में किया, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। सत्यजीत रे की फिल्म द इनर आई संबंधित है, तो ये किससे संबंधित है? ये है option number D, Vinod Bihari Mukherjee. भारतीय विषयों को पाश्चात्य शैली में किसने चित्रित किया है? तो 94 का आ जाएगा अमृता शेरगिल। इसके बाद है अकबरकालीन तूतीनामा में कितने चित्रों का संग्रह है? ये है 103 चित्रों का। ललित कला अकादमी नई दिल्ली की पत्रिका है, तो ये ऑप्शन नंबर ए समकालीन कला, ये करेक्ट हो जाएगा। द नाइट कैफे किस कलाकार की रचना है? 97, तो ये वो हो जाएगा Van Gogh, option number D. Doll शीर्षक वाली श्रृंखलाबद्ध चित्रों का निर्माण किसने किया? तो ये है Vikas Bhattacharjee, option number C. Bauhaus school स्थित था, तो ये है जर्मनी आंसर इसका। बाघ की पांचवी गुफा का नाम क्या है? तो ये है रंगशाला, बी ऑप्शन करेक्ट होगा। इसके बाद अजंता गुफाओं की अनुकृतियाँ किसने तैयार की? तो ये ये भी क्वेश्चन डाउटफुल है थोड़ा। इसके बाद देखते हैं, भारतीय सौंदर्य शास्त्र में ध्वनि सिद्धांत का प्रतिपादक कौन है? तो ये है आनंदवर्धन, एक ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। इसके बाद निम्नलिखित में से दिल्ली स्थित त्रिवेणी कला संगम की स्थापना किसने की थी? तो ये हो जाएगा K S Kulkarni, option number three.
इसके बाद आगे देखते हैं, लाजवर्द का रंग क्या है? तो ये हो जाएगा option number second, intense blue, तीव्र नीला। स्नान मग्न युवतियों के चित्रकार कौन है? तो इसमें हो जाएगा सेजान, ये ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। इसके बाद है निम्नलिखित में से किस भारतीय प्रागैतिहासिक कला केंद्र से गैंडे का आघेट करते हुए शिकारी का चित्र प्राप्त हुआ है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पचमढ़ी, ए ऑप्शन करेक्ट होगा। इसके बाद है फिलिप्पो टोमासो मैरिनेटी कौन था? तो इसका जो आंसर है ये हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन, भविष्यवाद का घोषणा पत्र निर्माता। ली कार्बोशियर कौन था? तो ये है, इसका आंसर हो जाएगा लास्ट ऑप्शन, एन आर्किटेक्ट। इसके बाद है टेट मॉडर्न गैलरी कहाँ है? तो इसका आंसर हो जाएगा लंदन, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा। इनमें से कौन सा रंग द्वितीयक समूह का नहीं है? तो इसमें हो जाएगा सी ऑप्शन, ये द्वितीयक समूह का नहीं है बल्कि ये प्राथमिक समूह का है, क्योंकि लाल नीला पीला आपको पता है प्राथमिक होते हैं। इन इनको किसी भी रंग के मिलान से नहीं बनाया जा सकता, बल्कि इनको मिलाकर और रंग बनाए जाते हैं। द्वितीयक द्वितीयक होते हैं वो जिनको जो किसी न किसी रंग के मिलाने से बने हैं। तो सी ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने सर्वाधिक स्थापत्य कला पर ध्यान दिया? तो इसमें हो जाएगा जहांगीर। निम्नलिखित में से कौन सी गुफा कृष्णा नदी के किनारे स्थित है? तो ये हो जाएगी बादामी, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। 113 का जो आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। कौन सा राजनेता कार्टूनिस्ट भी था? तो इसमें आ जाएगा बाल ठाकरे, सी ऑप्शन। महात्मा गांधी संस्थान मॉरिशस में किस कलाकार ने म्यूरल बनाए? तो इसका भी आंसर जो है कंफर्म नहीं है। इसके बाद देखते हैं गीत गोविंद के लेखक हैं जयदेव, बी ऑप्शन करेक्ट होगा। हाशिया बनाकर चित्रण करना किस शैली का प्रभाव है? तो ये हो जाएगा फारसी शैली, पर्शियन शैली, बी ऑप्शन। इसके बाद है बादामी गुफा चित्रों की प्रतिकृतियाँ ललित कला अकादमी के निमंत्रण पर किस चित्रकार ने बनाए हैं? ये इसका आंसर भी कंफर्म नहीं है कुछ, तो आपके अकॉर्डिंग क्या है आप बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। फिर है के एस कुलकर्णी का जन्म बेलगाम कर्नाटक में हुआ, जो डैश से संबंध रहे। तो इसमें हो जाएगा first option J J school of art Mumbai. कला में संतुलन है, तो कला में संतुलन क्या है? 120 जो है इसमें हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन। इसके बाद देखते हैं पाल शैली के अंतर्गत चित्रित होने वाला ग्रंथ कौन सा है? तो इसमें ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, अष्टसहस्त्रिका प्रज्ञा मार्मिता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किसने मीराबाई भित्तिचित्र चित्रित किया था? तो इसका भी जो आंसर है वो नहीं है कंफर्म। प्राचीन विक्रमशिला विक्रमशिला विश्वविद्यालय किस नगर में स्थित था? तो ये आ जाएगा भागलपुर। जॉन कांस्टेबल जॉन कांस्टेबल संबंधित हैं, तो ये किससे संबंधित हैं? ये हो जाएगा fourth option, English romantic painting से। इसके बाद लास्ट है, रत्न परिमू किस क्षेत्र से संबंधित हैं? तो ये आ जाएगा कला समीक्षा। तो ये थे हमारे इसके drawing के क्वेश्चंस। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर नहीं किया है तो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।